वेलकम दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप Punjab National Bank का जो Account Opening Form होता है, इस फॉर्म को कैसे भर सकते हैं। तो दोस्तों, इस फॉर्म को भरने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर ऊपर की साइड में आपको कुछ भी नहीं भरना है। हम यहां से स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले फुल नेम वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपका जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। एंड फादर नेम वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपके पापा का जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। एंड मदर नेम वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपके मम्मी का जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। एंड डेट ऑफ बर्थ वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है, जो भी आपकी जन्म दिनांक है वो आपको यहाँ पर लिख देनी है। एंड प्लेस ऑफ बर्थ वाला जो कॉलम है, यहाँ पर जहां भी आपका जन्म हुआ है उस जगह का आपको यहाँ पर लिखना है, जैसे कि आपका गांव का या आपके सिटी का जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। एंड रेजिडेंशियल एड्रेस वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपका जो भी एड्रेस है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। एंड आइडेंटिटी प्रूफ वाला जो कॉलम है, यहाँ पर अकाउंट ओपन करते टाइम आप जो भी डॉक्यूमेंट दे रहे हैं वो आपको यहाँ लिखना है। जैसे कि मैं आधार कार्ड दे रहा हूँ तो आधार कार्ड लिख रहा हूँ, आप अगर आधार कार्ड दे रहे हो तो आधार कार्ड लिखना है, पैन कार्ड दे रहे हो तो पैन कार्ड लिखना है, एंड वोटर आईडी कार्ड दे रहे हो तो वोटर आईडी कार्ड आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद आधार नंबर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपके आधार कार्ड के जो भी नंबर है वो यहाँ पर लिख देने हैं। एंड पैन कार्ड नंबर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपके पैन कार्ड के जो भी नंबर है वो आपको यहाँ पर लिख देने हैं। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आपको इसको छोड़ देना है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं बनना है। उसके बाद हम थोड़ा सा नीचे आएंगे एंड नेचर ऑफ अकाउंट वाला जो कॉलम है, यहाँ पर अगर आप सेविंग अकाउंट खोल रहे हैं तो आपको यहाँ सेविंग अकाउंट लिखना है, और अगर आप करंट अकाउंट खोलना चाहते हैं तो आपको यहाँ करंट अकाउंट लिख देना है। तो मैं यहाँ सेविंग अकाउंट खोल रहा हूँ और लगभग सभी लोग सेविंग अकाउंट ही खोलते हैं, तो आपको यहाँ सेविंग अकाउंट लिख देना है। उसके बाद मोड ऑफ ऑपरेशंस वाला जो कॉलम है, यहाँ पर क्योंकि हमारा खुद का अकाउंट है, सेल्फ अकाउंट है, तो आपको यहाँ सेल्फ लिख देना है। एंड नॉमिनेशन डिटेल वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपको यस लिख देना है। उसके बाद मोबाइल नंबर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपके जो भी मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। एंड ईमेल आईडी वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपकी जो भी ईमेल आईडी है वो यहाँ लिख देनी है, और अगर आपके पास कोई ईमेल आईडी नहीं है तो आपको इसको छोड़ देना है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं लिखना है। तो इसके बाद हमारा फर्स्ट पेज कंप्लीट हो चुका है। अब हम आएंगे अगले पेज पर, और अगले पेज पर आने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जितने भी सेक्शन है, जितने भी कॉलम है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं बनना है, इनको आपको छोड़ देना है। और हम थोड़ा सा नीचे आएंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं सिग्नेचर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर दो जगह आपको दो ऑप्शन दिए हुए हैं, इन दोनों ही जगह आपके जो भी साइन है, जो भी सिग्नेचर है वो आपको यहाँ पर कर देने हैं। उसके बाद हम थोड़ा सा नीचे आएंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये चार कॉलम दिए हुए हैं, ये सिग्नेचर मैचिंग के लिए है, तो ये चारों ही जितने चारों ही कॉलम है, यहाँ पर आपके जो भी साइन है वो सिग्नेचर है वो आपको यहाँ पर कर देना है। एंड ये फोटो वाला सेक्शन है, यहाँ पर आपका जो भी पासपोर्ट साइज फोटो है वो फोटो आपको यहाँ पर लगा देना है। तो इसके बाद हमारा सेकंड पेज भी कंप्लीट हो चुका है। अब हम आएंगे अगले पेज पर, और अगले पेज पर आने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं टर्म एंड कंडीशन वाला सेक्शन है, यहाँ पर इनके कुछ टर्म एंड कंडीशन दी हुई है। उससे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं पैन नंबर वाला सेक्शन है, यहाँ पर आपके पैन कार्ड के जो भी नंबर है वो आपको यहाँ पर लिख देने हैं। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आपको इसको छोड़ देना है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं लिखना है। And passport number and driving licence number वाला जो कॉलम है, यहाँ पर अगर आपके पास पासपोर्ट है तो उसके नंबर लिखने हैं, अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो उसके नंबर आपको यहाँ पर लिख देने हैं, और अगर आपके पास पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस दोनों ही नहीं है तो आपको इसको छोड़ देना है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं बना है।
उसके बाद इनके कुछ नियम एंड कानून, कुछ टर्म एंड कंडीशन दी हुई है, जिन्हें आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, वरना आपको इसको छोड़ देना है। और हम थोड़ा सा नीचे आएँगे। एंड नॉमिनेशन वाला सेक्शन है, यहाँ पर हमें हमारी नॉमिनी की डिटेल भरनी पड़ेगी। नॉमिनी यानी कि दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि भविष्य में आपके साथ कोई दुर्घटना हो जाती है, आपका एक्सीडेंट हो जाता है या फिर आपकी मौत हो जाती है तो आपके अकाउंट में जो भी पैसे हैं वो पैसे किसको मिलेंगे उसकी डिटेल हमें यहाँ भरनी पड़ेगी। जैसे कि वो पैसे आपके भाई को, मम्मी को, पापा को, बहन को, जिसको भी वो पैसे मिलेंगे उसकी डिटेल हमें यहाँ भरनी पड़ेगी। तो सबसे पहले नॉमिनेशन रिक्वायर्ड वाला जो कॉलम है, यहाँ पर यस वाला जो ऑप्शन है इसको आपको टिक मार्क कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं नेम वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आप जिसको भी नॉमिनी रखना चाहते हैं उसका नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि आपके भाई, बहन, मम्मी, पापा, जिसको भी आप नॉमिनी रखना चाहते हैं उसका नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। एंड एड्रेस वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपके नॉमिनी का जो भी एड्रेस है वो लिखना है। जैसे कि आपके डिस्ट्रिक्ट का या फिर आपके गाँव का नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद रिलेशन वाला जो कॉलम है, यहाँ पर नॉमिनी के साथ आपका जो भी रिश्ता है, जो भी रिलेशन है वो यहाँ लिखना है। जैसे कि मेरे पापा है तो मैं यहाँ फादर लिख देता हूँ, आपके भाई बहन मम्मी पापा जो भी है वो उसका जो भी रिलेशन है वो यहाँ पर आपको लिख देना है। एंड एज वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपके नॉमिनी की जो भी एज है वो आपको यहाँ पर लिख देनी है। उसके बाद आपको यहाँ यस वाला जो ऑप्शन है इसको आपको टिक मार्क कर देना है। एंड सिग्नेचर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर ये दो ऑप्शन दिए हुए हैं, इन दोनों ही जगह आपके जो भी सिग्नेचर है, जो भी साइन है वो आपको यहाँ पर कर देने हैं। उसके बाद हमारा ये वाला पेज भी कंप्लीट हो चुका है। अब हम आएँगे अगले पेज पर, और अगले पेज पर आने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म 60 वाला जो कॉलम है, यहाँ पर हमें फॉर्म 60 तब भरना पड़ता है जब हमारे पास पैन कार्ड नहीं होता है, तब हमें ये फॉर्म 60 भरना है। तो अभी तो हमारे पास पैन कार्ड है तो आपको इसको छोड़ देना है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं बना है। उसके बाद हम आएँगे अगले पेज पर, और अगले पेज पर आने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं सेल्फ डिक्लेरेशन वाला जो सेक्शन है, यहाँ पर हमें कुछ हमारी डिटेल भरनी पड़ेगी। तो सबसे पहले डेट वाला जो कॉलम है, यहाँ पर जिस भी दिन आप ये फॉर्म भर रहे हैं उस दिन की दिनांक तारीख आपको यहाँ पर भर देनी है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं द ब्रांच मैनेजर ये लिखा हुआ है, उसके नीचे ब्रांच ऑफिस लिखा हुआ है। यहाँ पर उस बैंक का जो भी ब्रांच का जो भी नाम है वो यहाँ लिखना है, जैसे कि वो बैंक जिस जगह है उस जगह का आपको यहाँ पर नाम लिख देना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं I am a student, housewife, employee, other facility वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आप जो भी काम करते हैं वो यहाँ लिखना है। जैसे कि अगर आप स्टूडेंट है तो स्टूडेंट पर टिक मार्क करना है, अगर आप कहीं भी नौकरी करते हैं तो एम्प्लॉय पर टिक मार्क करना है, और आप अगर हाउस वाइफ है तो हाउस वाइफ पर टिक मार्क कर देना है। तो मैं यहाँ स्टूडेंट हूँ तो स्टूडेंट पर टिक मार्क कर देता हूँ और सामने आपको यहाँ स्टूडेंट लिख देना है, या जो भी आप काम करते हैं वो यहाँ लिख देना है। उसके बाद माई एनुअल इनकम वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आप एक साल के अंदर जितने भी पैसे कमाते हैं वो यहाँ लिखना है। जैसे कि आप एक साल में एक लाख, दो लाख, तीन लाख, पांच लाख, दस लाख जितने भी पैसे आप एक साल में कमाते हैं वो आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद हम थोड़ा सा नीचे आएंगे एंड सिग्नेचर वाला सेक्शन है, यहाँ पर आपके जो भी साइन है, जो भी सिग्नेचर है वो यहाँ पर कर देना है। एंड नेम ऑफ कस्टमर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आपका जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। एंड मोबाइल नंबर वाला सेक्शन है, यहाँ पर आपके जो भी मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। तो मोबाइल नंबर लिखने के बाद दोस्तों हमारा Punjab National Bank का जो Account Opening Form होता है वो फिलअप हो चुका है, भर चुका है। इसके बाद आपको इसमें कुछ भी नहीं बना है और ये फॉर्म ले जाकर आपके बैंक में जो भी अकाउंट ओपन करते हैं, जो भी मैनेजर है उसको ले जाकर दे देना है और आपका Punjab National Bank में अकाउंट ओपन हो जाएगा, जो कि एकदम आसान तरीका था।
तो बस दोस्तों यही था simple process Punjab national bank का account opening form fill up करने का। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा।